हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको सिंपल प्लाजो की स्टिचिंग करना सिखाऊंगी। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने टू मीटर फैब्रिक लिया है। फ्रेंड्स, अगर आपकी प्लाजो की लेंथ कम है तो आप इस तरीके से प्लाजो की कटिंग कर सकते हैं। चौड़ाई में 28 इंच तक इस तरीके से आप कटिंग कर सकते हैं। अगर लेंथ ज़्यादा है तो आपको इसे खोलना है इस तरीके से और लंबाई में इसकी मार्किंग करनी है। तो इस तरीके से इसे लंबाई में मैंने फोल्ड कर लिया है। इसे हमने फोर लेयर में बिछाना है। अच्छे से आप इसे बिछा लीजिए, अंदर का कपड़ा हमारा मुड़ना नहीं चाहिए। अच्छे से सेट कर लीजिए। चाहे तो आप पहले फैब्रिक पर प्रेस कर सकती हैं। इसे अच्छे से सेट करने के बाद पिन से सिक्योर कर लीजिए ताकि ये इधर उधर भागे नहीं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने इलास्टिक ली है। इलास्टिक मैंने इससे ली है ताकि हमें पता लगे कि हमें नेफा कितना फोल्ड करना है। तो इस तरीके से इलास्टिक पर हम निशान लगा लेंगे। आपकी जितनी चौड़ी इलास्टिक होगी आप उस हिसाब से मार्क कीजिएगा। और यहाँ पर से हम सीधा कर लेते हैं। टू पॉइंट एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे अंदर को फोल्ड करने के लिए। यहीं पर हमारा हिप का मार्किंग हो गई। अब सबसे पहले यहाँ पर आपने हिप का निशान लगाना है। जितना भी आपका हिप आएगा उसमें आप चार इंच की लूजिंग डालेंगे। हिप है थर्टी नाइन प्लस चार करेंगे, आएगा फोर्टी थ्री। फोर्टी थ्री का हाफ यहाँ पर रखेंगे। उसके बाद एक इंच हम मार्जिन लेंगे एक्स्ट्रा, तो ये टोटल हो जाएगा साढ़े ग्यारह इंच। अब यहीं से हमने आसन का मार्क करना है। तो आसन भी पहले हम यहाँ पर साढ़े ग्यारह इंच पर रखेंगे और यहाँ पर डेढ़ इंच बढ़ाएंगे। अगर साइज बड़ा है तो दो इंच बढ़ाएंगे। ये निशान आ जाएगा हमारे तेरह इंच पर। और अब इस निशान को भी सीधा कर लेंगे। अब हम टोटल प्लाजो की लंबाई का ना मार्क करेंगे। तो यहाँ पर हमारे प्लाजो की लंबाई जो है सैंतीस इंच है। तो यहाँ पर फिक्स हमने पहले सैंतीस इंच रखना है, ऊपर इलास्टिक वाला मार्जिन छोड़ के। तो यहाँ पर पहले हम निशान लगा लेते हैं सैंतीस इंच पर। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं, यहाँ पर हमारा आ रहा है साढ़े ग्यारह इंच। तो अब ने हम यहाँ पर साढ़े ग्यारह इंच नीचे भी रखेंगे। इसको हम पहले सीधा कर लेते हैं। यहाँ पर ज़्यादा लेंथ नहीं बढ़ानी है इसकी, ज़्यादा घेरा नहीं बढ़ाना है, नहीं तो एक साइड से लटक जाता है। तो यहाँ पर आप ज़्यादा से ज़्यादा बारह या तेरह इंच तक ही बढ़ा सकते हैं। इससे पहले हम नीचे से मोहरी फोल्ड करने के लिए मार्जिन ले लेते हैं। स्केल को इस तरीके से रखेंगे और ढाई इंच का हम यहाँ पर नीचे का मार्जिन ले लेते हैं इस तरीके से। अब हम यहाँ पर आसन वाले भाग में ढाई इंच का मार्क करेंगे इस तरीके से। देखिए आगे को ले जाएंगे निशान और इसको इस तरीके से सीधा कर लेते हैं। अगर आपका साइज फिफ्टी से ज़्यादा है तो आप इसे तीन इंच पर रखिए। अब हम इसमें एक इंच की गोलाई देंगे इस तरीके से। फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने गोलाई दे दी है। अब यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि आप तेरह इंच तक ले सकते हैं। यहाँ पर मेरी मोहरे का निशान है दस इंच, तो मैं दस इंच पर निशान लगाऊंगी इस तरीके से। मैं इसकी चौड़ाई ज़्यादा नहीं रख रही हूँ।
अब हमने लेना है एक सेफ हंटी और इससे हम इसको सेप देंगे। इससे बहुत ही अच्छा सेप आता है। अगर आप plazo और पैंट बना रहे हैं तो उसका यूज़ ज़रूरी है। हाथ से उतनी अच्छी सेप नहीं आ पाती है तो इस तरीके से मैंने निशान लगा दिया है, देखिए।
कटिंग कर लेते हैं।
plazo सिलना बहुत ही इजी है, इसकी मार्किंग भी बहुत इजी है और कटिंग भी बहुत ही इजी है।
बना लें?
तो अब इसकी हम कटिंग कर लेते हैं, जो हमने मार्क किया था ना, सेम मार्किंग पर हम इसकी कटिंग करेंगे। तो हमने इसकी कटिंग कर ली है। अब हम इसे खोल लेते हैं, दोनों पल्ले को हम अलग अलग करेंगे। ऊपर से यहाँ पर इस तरीके से जोड़ आया है तो हम इसे खोल लेते हैं। पहले इस निशान को हम सीधा करते हैं, जहाँ से हमारा ऊपर का इलास्टिक जॉइंट होगा। अब दोनों पल्ले को अलग अलग रखेंगे हम। अब हम यहाँ से आसन से नीचे को सिलाई करेंगे। तो चलिए स्टिचिंग करके दिखाते हैं। तो दोनों में हम इस तरीके से कर ली है, देखिए स्टिचिंग। तो हम आमने सामने रख के आपको दिखा रहे हैं, स्टिचिंग कर ली है हमने। इसके बाद हमने देखिए एक हमारा उल्टा ही रहेगा और एक को हमने सुल्टा करना है इस तरीके से। अब जो हमने सीधा किया है ना, उसे हम उल्टे वाले plazo के अंदर से डालेंगे। चलो इसके अंदर से इसको डाल लेते हैं इस तरीके से। अगर आप इस तरीके से सिलाई करते हो ना तो आपकी जो नीचे से आसन है बहुत ही मजबूती से रहता है। तो आपको सिलाई टू सिलाई इस तरीके से पकड़नी है, देखिए सेंटर से, और इसके पूरे राउंड में आपको स्टिचिंग करनी है। जैसे कि आप आस्तीन ज्वाइन करते हो ना, सेम उसी तरीके से आपने इसको स्टिच करना है। पूरे राउंड में से घुमा लीजिए। तो यहाँ पर हमने इसे पूरे राउंड में घुमाते हुए स्टिचिंग कर ली है। इसे आपको खोल के दिखाते हैं। ये कुछ इस तरीके से पैक हुई सिलाई है, तो ये जल्दी नहीं फटती है। तो अब हमने इसे खोलना है। बाद में आप इस पर इंटरलॉक कर दीजिएगा। देखिए इस तरीके से होती है सिलाई। अब हम ऊपर का नेफा फोल्ड करते हैं, जहाँ पर हम इलास्टिक डालेंगे। देखिए पहले हमने टू पॉइंट कपड़े को फोल्ड करना है और जो हमने मार्जिन लिया है ना, उसी को हमने इस तरीके से अंदर के साइड को फोल्ड करना है और पूरे में हमने स्टिचिंग चलानी है। चाहे तो आप पहले से पिन से सिक्योर कर लीजिए। यहाँ पर मैंने देखिए यहाँ पर इलास्टिक के लिए यहाँ पर स्पेस छोड़ा है, बाकी मैं पूरे राउंड में स्टिचिंग चला दी है। तो अभी हम यहाँ पर इसमें इलास्टिक डालेंगे। तो इलास्टिक में सेप्टिक पिन लगा दी है और इसको इस तरीके से अंदर के साइड को हमने डालना है, तो इसलिए ये डल जाता है। इस तरीके से इस पर हम डालेंगे। तो यहाँ पर हमने इसे दूसरी साइड से निकाल लिया है और इलास्टिक को हम इस तरीके से कवर कर लेंगे। अब दोनों इलास्टिक को हम इस तरीके से पकड़ेंगे।
और एक के ऊपर से हम एक को रखेंगे इस तरीके से। इस तरीके से नहीं रखना है, इस तरीके से रखना है। इस पर स्टिचिंग कर लेते हैं। तो टाँकी मारते हुए ही हम इस पर स्टिचिंग कर रहे हैं ताकि हमारी जो स्टिचिंग है पक्की रहे। तो यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से हमारा टाँकी लगता है। इसको ऊपर नीचे करते हो तो हमारी मशीन आगे पीछे भागती है। तो इस पर हमने इस पर टाँकी बाँध ली और अब हम इसे खींचते हुए इसे सेट करेंगे इस तरीके से पूरे इलास्टिक को खींचते हुए। अब हम इसके साइड कॉर्नर पर पिन लगा देते हैं इस तरीके से, देखिए, और इसमें हम टॉप स्टिच लगाएंगे। और जहाँ पर हमने स्पेस दिया था ना इलास्टिक डालने के लिए, वहीं से हम स्टिचिंग स्टार्ट करेंगे। इसे बंद करते हुए ही स्टिचिंग स्टार्ट करनी है।
पहले इसको बंद कर लिया है हमने, ये देखिए। अब इसको बंद करके एक बीच में सिलाई लगाऊंगी इस तरीके से। इलास्टिक को हमने इतना ही खींचना है।
पिन हमने इसलिए लगाई थी ताकि हम इलास्टिक को उतना ही खींचें, इससे हमें आइडिया मिल जाएगा कि इलास्टिक हमारा परफेक्ट लग रहा है, एक्स्ट्रा कपड़ा हमारा इधर से उधर नहीं भाग रहा है। इससे हमारा आसन बिल्कुल नहीं घूमेगा, हमारा plazo नहीं घूमेगा, बिल्कुल सेट रहेगा इलास्टिक। तो बीचों बीच में ही स्टिचिंग करनी है। आप चाहे ऊपर नीचे और भी स्टिचिंग कर सकते हैं, लेकिन एक ही सिलाई में ये बिल्कुल परफेक्ट रहता है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर इलास्टिक लग चुकी है बहुत ही अच्छी तरीके से। इसका लुक कुछ इस तरीके से आया है। अब हम इसके नीचे की मोहरी फोल्ड कर लेते हैं। ये भी बहुत सिंपल है। इसको हमने इस तरीके से पहले फोल्ड करना है, इस तरीके से जो मार्जिन है ना उसी को फोल्ड करना है और इसमें भी पूरे राउंड पर हमने स्टिचिंग करनी है। अच्छे से कपड़े को सेट करते हुए ही इस पर स्टिचिंग करनी है। चाहे तो आप पहले पिन से सिक्योर कर लीजिए, वरना ये ऐसे भी बहुत अच्छी तरीके से फोल्ड हो जाता है। तो हमने नीचे से भी फोल्ड कर लिया है, ऊपर से भी हमने इलास्टिक लगा दी है। हमारा plazo हो चुका है कंप्लीट। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक कीजिए। आप भी सिंपल प्लाजो इस तरीके से घर पर इजीली अपने लिए तैयार कर सकती हैं। तो चलिए friends, bye bye, thank you for watching.